Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए बहुत ही लजीज और चटपटी सी सब्जी और सिंघाड़े की पूरियाँ लेके आई हूँ, जो व्रत में खाते हैं हम। और एक ही जैसे व्रत रहते रहते जी ऊब जाता है, फ्रूट्स खाओ, मीठा खाओ, ये सब चीज़ें खाते खाते जी ऊब जाता है, अक्सर जी ऊब जाता है, मेरा तो ऊब जाता है। तो आज मैं आपको चटपटी सी ये सब्ज़ी और पूरियाँ बनाने, बना के बताने वाली हूँ। तो आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। मैंने दो चम्मच देसी घी ले लिया है, जो ये पिघल चुका था, मैंने गैस पे रख दिया। और इसमें हम एक छोटा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। इसके बाद हमें इसमें हल्दी तो ऐड करनी नहीं है, तुरंत ही हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर मैंने तीन बड़े साइज़ के लिए थे और उन्हें मैंने पीस लिया है। आप चाहें तो कट करके भी डाल सकते हैं। और इसमें हम ऐड कर देंगे रॉक सॉल्ट, सेंधा नमक इसमें हम ऐड कर देंगे। जैसे ही टमाटर पड़ेगा बस तुरंत ही हमें नमक भी ऐड कर देना है। और इसे अच्छे से ऑयल देखिए सेपरेट हो गया है, ऑयल जो बाहर निकलने लगा है, यानी कि टमाटर अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे, मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ के टमाटर आलू आलू लिए थे। मेरे आलू छोटे थे तो मैंने पाँच आलू लिए हैं। अगर आपके मीडियम साइज़ के हों या थोड़ा सा बड़े हों तो दो या तीन ही लीजिएगा। इस तरीके से हम इसको अच्छे से जब भून लेंगे उसमें हम ऐड कर देंगे ये काली मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो काली मिर्च, खड़ी जो काली मिर्च है उसे भी पीस के ऐड कर सकते हैं। मैंने ये ऐड कर दिया। और आलू को आप कट करके मत लीजिएगा, हाथों से ही तोड़िए, जिससे थोड़े से छोटे टुकड़े हो जाते हैं, छोटे थोड़े बड़े टुकड़े हो जाते हैं और कुछ मैश हो जाते हैं। तो जो हमारा बैलेंस है सब्जी का वो अच्छे से बन जाता है, क्योंकि इसमें और कुछ तो पड़ने वाला नहीं है, ना प्याज ना लहसुन ना कुछ, कोई भी चीज़ इसमें नहीं पड़ेगी, जिससे और एकदम सादी सी सब्जी बनेगी, एकदम सिंपल सी और बहुत ही टेस्टी लगने वाली है ये सब्जी। एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। अब हम इसको ढक देंगे। ढकने के बाद जब एक उबाला आ जाएगा उसके बाद मैं बताती हूँ इसमें मैं एक सीक्रेट चीज़ क्या ऐड करने वाली हूँ। उबाला आ चुका है, इसको मैंने एक बार स्टर कर दिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे इसमें धनिया, हरी मिर्च और अदरक का ये पेस्ट एक में ही मैंने कर दिया है। तीन हरी मिर्च हैं, थोड़ी सी हरा धनिया है और एक इंच अदरक का टुकड़ा है। इसको मैंने पेस्ट बना लिया है। इसको जब हम ऐड करेंगे ना तो इसका इतना अच्छा फ्लेवर निकल के आएगा ना, आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आपकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। एक अलग सा फ्लेवर आएगा, कलर भी एकदम अच्छा सा आएगा, जिसके भूख ना भी लगी हो उसका भी खाने का मन हो जाए। जो व्रत नहीं है वो भी मांग मांग के ये खाएगा और कटोरी चट कर जाएगा। देखिए जो ऑयल है वो सेपरेट हो चुका है, ऑयल जो है अच्छे से निकल के आ गया है, टेस्ट कलर सब कुछ अच्छे से निकल के आ गया है। आलू पका हुआ था, बस हमें सब्जी को हल्का सा उबाला आने देना था। बस पाँच मिनट में ये सब्जी बनके तैयार हो जाती है। अगर आपके पास तैयारी है, आलू उबला हुआ है और सारे मसाले आपने सब पहले से ही सेट करके रख लिए हैं तो बहुत जल्दी ये बनके तैयार हो जाती है पाँच मिनट में। इसमें मैंने ऐड कर दिया है हरा धनिया। अब इसको हम बंद कर देंगे। देखिए इसको अब हम देखिए एक बॉल में निकालेंगे। कितना अच्छा कलर आया है, कितना अच्छा, जितना अच्छा ये कलर है उससे भी कहीं दस गुना ज़्यादा ये टेस्टी सब्जी बनी है। बहुत ही टेस्टी, मुझे तो बहुत टेस्टी लगी और मैंने यहाँ बच्चों को भी बहुत टेस्टी लगी। तो सब्जी बन चुकी है। अब हम इसमें मैंने अब हम आटा लगाएंगे, सिंघाड़े का आटा। दो बड़े साइज़ के मैंने आलू ले लिए हैं, उन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया। आप चाहें तो मैश भी करके ले सकते हैं, लेकिन उसमें छोट कोई टुकड़ा नहीं होना चाहिए। इसमें मैंने ऐड कर दिया छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच ज़ीरा और एक छोटा चम्मच मैंने अजवाइन ऐड की है, थोड़ी सी हरी धनिया ऐड की है। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा पूरियों का। और जब ये सिंघाड़े का आटा मैंने ले लिया है और इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम मिक्स करने वाले हैं। कुट्टू का आटा है, उसका तो आटा जो है उससे पूरियाँ थोड़ी सी सख्त बनती हैं और सिंघाड़े के आटे की जो पूरियाँ होती हैं वो सॉफ्ट बनती हैं। तो हम लोग सिंघाड़े का आटा ही ज़्यादा पसंद करते हैं। व्रत में मैं सिंघाड़े की ही पूरियाँ बनाती हूँ, सिंघाड़े के आटे की। थोड़ा थोड़ा करके इसको हम मैश करके अच्छे से मिक्स करेंगे, एक डो लगा देंगे। आलू में जितना आटा आ जाए उतना ही आप करिए। आलू में एक ऐसा उसमें चिकनापन होता है, उसी से आटा सेट हो जाता है। इसको अब हम हल्का सा पानी लगा के इसको हम सेट कर लेंगे, आटे को गूंथ लेंगे। बस पाँच मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसकी लोइयाँ बनाएंगे। दोस्तों मैंने ऑन करना मुझे याद नहीं रहा तो मैंने इसके पेड़े बना लिए थे, उसके बाद मैंने कैमरे को खोला, तो सॉरी इसके लिए। छोटे छोटे जैसे हम लोइयाँ बनाते हैं आ, रोटी बनाने के लिए, पराठे बनाने के लिए, सेम वैसे ही लोइयाँ काट लेनी है। और इसको हल्के हल्के हाथों से, बहुत ज़्यादा सख्त जैसे हम रोटी को बहुत ताकत लगा के बेलते हैं उस टाइप में बिल्कुल भी नहीं करना है, बस हल्के हल्के हाथों से इसे बेल लेना है। ये देखिए, और रोटी से थोड़ा सा मोटा ही रखना है। पहले से ही मैंने घी गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें, क्योंकि व्रत है, व्रत में आप घी का ही यूज़ करेंगे, कोई भी ऑयल नहीं खाया जाता है।
तो व्रत मैंने घी का गरम कर लिया है, इसमें मैंने डाल दी है वो पूड़ी। दे, एक चीज़ आप नोटिस करिएगा, एक भी पूड़ी मेरी फटेगी नहीं, टूटेगी नहीं और सारी पूड़ियाँ हमारी फूल जाएँगी। तो यही सीक्रेट है, आप उसको आटे को थोड़ी देर के लिए रख देते हैं अगर पाँच मिनट के लिए, तो आपकी पूड़ियाँ मुलायम भी होती हैं और पूड़ियाँ फटती नहीं हैं। देखिए कोई भी पूड़ी फटी नहीं है, हर एक पूड़ी जो है वो फूली हुई है। एक भी एक चीज़ नोट देखिएगा, कोई भी पूड़ी मेरी चिपटी हुई नहीं है, सारी पूड़ियाँ फूल गई हैं। अब मैं आपको देखिए दूसरी डाल के दिखाती हूँ। अभी देखिएगा ये भी फूल जाएगी अच्छे से। बस थोड़ा सा प्रेस करना है, इस पर ऑयल डालना है और हल्का हल्का जब प्रेस करते जाएंगे तो हमारी पूरी जो है अच्छे फूट जाएगी, फूल जाएगी और इसको कोई भी फटेगी नहीं। दोस्तों इसी ट्रिक से आप बनाइएगा, बहुत ही लाजवाब बनती है रेसिपी। और बच्चे क्या बड़े सब कोई इसे बड़े ही टेस्ट से खाता है। दोस्तों अगर मेरी वीडियो ज़रा सा भी पसंद आई हो, ज़रा सा भी, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। अपने प्यारे प्यारे कमेंट से मुझे बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कितनी यूज़फुल लगी। दोस्तों सारी पूरियाँ बनके तैयार हो चुकी हैं। अब मैं एक प्लेट में लगा के इसे सर्व करने वाली हूँ। इसी तरीके से आप बनाइए दोस्तों। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। इस समय मैं व्रत की ही रेसिपी लेके आ रही हूँ। कोई भी रेसिपी अगर आपको कुछ भी बनाना है तो आप तुरंत मुझे पूछ सकते हैं, मैं वो रेसिपी आपको ज़रूर से ज़रूर प्रोवाइड करूँगी, जल्दी से जल्दी लाने की कोशिश करूँगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। वीडियो में अंत तक बने रहे इसके लिए लाखों करोड़ों बार शुक्रिया। फिर।